हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपको बताऊंगा non partial differential equation of first order, और इसमें स्टैंडर्ड फॉर्म चार हैं, तो मैं आपको हर फॉर्म पर एक एक लेक्चर दूंगा, अर्थात धीमे धीमे चलूंगा कि जो आपकी एक एक पॉइंट आपकी समझ में आए। तो आज हम बताएंगे स्टैंडर्ड फॉर्म फर्स्ट। इससे पहले हमने इसके तीन लेक्चर डाले हैं, तो प्लीज आप पहले लेक्चर से देखेंगे तो ये पूरा chapter partial differential equation of first order का कंप्लीट होता हुआ चला जाएगा। तो चलिए पहले हम आपको समझाते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म होती क्या है। चलिए, इस फॉर्म में केवल एफ, पी और क्यू होंगे। कहने का मतलब इस जो फॉर्म बता रहा हूं इसमें पी क्यू के बाद कांस्टेंट तो हो सकता है लेकिन वेरिएबल नहीं होगा, अर्थात एक्स वाई जेड इसमें नहीं होंगे। अगर हुए भी तो उनका सॉल्व करने का तरीका अलग होगा, थोड़ा सा पोलर फॉर्म से होगी स्टैंडर्ड फॉर्म यही। तो चलिए, जब ऐसी फॉर्म दे रखी हो, अर्थात क्वेश्चन केवल P और Q या कांस्टेंट में दे रखा हो, तो उसका कंप्लीट इंटीग्रल क्या होता है और जनरल इंटीग्रल क्या होता है। तो चलिए, सबसे पहले जब ये फॉर्म दे रखी होती है आप लिखेंगे इट्स सॉल्यूशन। तो z equal to a x plus b y plus c equal to zero. आप यहां से निकालेंगे del z upon del x, तो ये a हो जाता है। Del z upon del y निकालेंगे तो b। मैंने लेक्चर वन में ही बताया इसे p कहते हैं। This implies p equal to a हो गया, this implies इसे q कहते हैं, इक्वल टू b हो गया। तो ये फॉर्म किस में बन जाएगी आपकी, a comma b equal to zero. जो क्वेश्चन पी क्यू में था वो क्वेश्चन ए बी में आ जाएगा। अब इससे आपको b की वैल्यू निकालनी है। यहां से मैं निकाल रहा हूं b equal to phi a। ये मैंने मान लिया है क्योंकि इससे निकलेगा नहीं ये फॉर्म है, तो मैंने कह दिया कि b की वैल्यू सपोज कर लो फाई ए है। तब कंप्लीट इंटीग्रल कैसे लिखेंगे, then complete integral, इसको हम सी आई भी बोल देते हैं, कंप्लीट इंटीग्रल को सी आई। तो इसी में लेते जो it's solution है, z equal a x plus b की जगह पे आप क्या रखेंगे, फाई ए वाई प्लस के सी। ये आपका हो गया कंप्लीट इंटीग्रल। अब जनरल इंटीग्रल निकलवाए तब क्या होगा, मान लीजिए ये इक्वेशन फर्स्ट हो गई, तब इसमें let c equal to psi a, जो कांस्टेंट होगा उसकी जगह पे आपको a रखना है। तब ये z equal हो गया a x plus phi a into y plus psi a।
अब जब ये क्वेश्चन हो गया आपका, तब जनरल इंटीग्रल के लिए हम क्या करते हैं, differential with respect to a, इसका हो गया जीरो, ए का वन यहां एक्स, इसका हो गया phi dash a into y, इसका हो गया साई डैश ए। अब जनरल इंटीग्रल कैसे लिखोगे, General integral eliminate a by first and second, बस इतना लिख दोगे, एलिमिनेट करने की जरूरत नहीं है। इन दोनों समीकरणों को आप हल करके ए को यहां से खत्म कर दें, कहने का मतलब है यहां से ए की वैल्यू यहां में रख दोगे तो अपने आप खत्म हो जाएगा, तब वो कहलाता है जनरल इंटीग्रल। जनरल इंटीग्रल हम तब निकालते हैं कि तब क्वेश्चन में पूछा हो। यदि उसने कहा है केवल कंप्लीट इंटीग्रल तो आप यहां तक ही सॉल्व करेंगे। तो चलिए मैं इस पर आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिख रहा हूं, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन मैंने टू लिख लिए हैं। क्वेश्चन नंबर वन को पहले सॉल्व करते हैं फिर टू को। इसमें ये सॉल्व लिखा है, इसका मतलब मुझे कंप्लीट इंटीग्रल और जनरल इंटीग्रल दोनों निकालने होंगे, ठीक है। तो केवल पी क्यू में है ये तो मुझे मालूम पड़ गया, ये कांस्टेंट है, तो इसका सॉल्यूशन क्या होना चाहिए, its solution z equal to a x plus b y plus c. जब ये इसका सॉल्यूशन है तो ये दो लाइन आप नहीं लिखेंगे क्योंकि ये तो होंगे ही, सब जानते हैं। तुरंत जब ये लिखने के बाद तो ये फॉर्म काय में आ जाएगी, ए बी में, तो ये किस में बन गया, therefore a square plus b square equal to m square. ये तो मैंने आपको समझाने की वजह से लिखा था, अगर ये है तो समझ लीजिए पी की जगह पे ए होगा और क्यू की जगह पे बी होगा, बन ही गया देख लो। तब ये बन गया। मैंने यहां से बी की वैल्यू बताई थी, सपोज करो, तो यहां से बी की वैल्यू निकालिए, m square minus a square, b equal to under root के अंदर m square minus a square, आप इसमें रख दीजिए तो ये कहलाएगा complete integral. Therefore complete integral z equal a x, b की जगह पे m square minus a square into y plus c, ये कंप्लीट इंटीग्रल हो गया सी आई, ठीक है। अब मुझे निकालना है जनरल इंटीग्रल, उसके लिए क्या करेंगे, इसे फर्स्ट मान लो, let c equal to phi a, तब z equal to a x plus under root के अंदर m square minus a square into y plus phi a। अब यहां differential with respect to a partially, इसका डिफरेंशियल करना है पार्शियली, तो दिस इज जीरो, यहां हो गया आपका ए का वन एक्स प्लस इसका डिफरेंशियल हो गया माइनस के ए अपॉन अंडर रूट के अंदर m square minus a square into y plus phi dash a. अब यहां समझना, पहले तो अंडर रूट के अकॉर्डिंग करते, one upon two under root अंदर को कितना माइनस के टू है, टू ते टू में डायरेक्ट काट दिया, ठीक है। अब ये इक्वेशन हो गई आपकी सेकंड। तब लिखेंगे eliminate a by first and second required general integral. तो बस ऐसे लिख देते हैं तो वो क्या कहलाता है, जनरल इंटीग्रल। अब एग्जाम्पल टू में क्या पूछा है देखो, find the complete integral of, क्या दे रखा है question, p square plus q square equal to n p q. हमने यहां क्या देखा, केवल फॉर्म पी क्यू में है, तो इसका solution, its solution z equal to a x plus b y plus c. इसीलिए ये क्या हो जाएगा, a square plus b square n a b. हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, ऐसे बी की, तो इसे इधर ले जाइए, a square equal to n b a minus b square. B की वैल्यू निकालनी है, क्वाड्रिक फॉर्म बन जाएगा, कैसे बनेगा, बी स्क्वायर इसे इधर लाओ, माइनस के n a b plus a square equal to zero, क्योंकि यहां बी स्क्वायर है यहां बी है, तो क्वाड्रिक श्रीधराचार्य है, तो बी इक्वल आ गया प्लस के n a plus minus b square, n square a square minus four, a की जगह पे वन, सी की जगह पर a square upon two a, a की जगह पे वन। यहां बी का मान ये निकला था, यहां ये निकल आया, बस आपको यहां रखना है therefore z equal a x plus b की जगह पे आप यहां लिखेंगे n plus minus under root के अंदर एन स्क्वायर माइनस के फोर अपॉन टू, यहां बाहर ए कॉमन मैंने इधर लिख दिया, यहां से ए कॉमन आता तो इधर लिख दिया, इंटू वाई प्लस के सी। यही आपका कंप्लीट इंटीग्रल है। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन थे। अब मैं आपको 100% इंपॉर्टेंट, थोड़ा बड़ा है लेकिन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आ रहा हूं, ठीक है।
ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा टफ पड़ेगा, थोड़ा बड़ा है, हर साल एग्जाम में आता है ये, क्योंकि बच्चे इसे समझ ही नहीं पाते कि ये कौन सी फॉर्म का है। तो ये मुझे स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलना होगा, उसके बाद फिर सॉल्व करना होगा, ठीक है। अगर आपको मेरी कोई भी वीडियो सर्च करनी हो यूट्यूब पर तो उसके साथ चैनल का नाम जोड़ दें, जैसे linear differential equation of second order BSc coaching Aligarh लिख देंगे तो यूट्यूब पे सबसे ऊपर निकल के आ जाएगा। मैकेनिक्स की सारी वीडियो पढ़िए, कोई सा भी लेक्चर आपको ढूंढना हो चैप्टर, उसके साथ चैनल का नाम जोड़ दें तो वो टॉपिक सबसे ऊपर निकल के आ जाएगा। वैसे मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, ठीक है। तो चलिए इसे हम कैसे सॉल्व करें, पहले इस हिस्सा को सॉल्व करते हैं। तो पोलर फॉर्म में हम चेंज करेंगे, चलिए पोलर फॉर्म में चेंज करते हैं। Let x equal to r cos theta, y equal to r sin theta. Square करिए तो x square plus y square equal to r square, sine upon cos करेंगे तो tan theta equal to y upon x. यहां से r square equal to x square plus y square और यहां theta equal tan inverse y upon x. Clear? जिन जिन चीजों की मुझे जरूरत पड़ेगी वो मैं निकाल रहा हूं, ठीक है। इसका differential with respect to x, तो टू आर, आर को del r over del x, यहां हो गया टू एक्स वाई का जीरो, ये कट गया, del r upon del x equal to x upon r. इसी प्रकार del r upon del y निकालोगे तो वाई अपॉन are. अब x बराबर क्या लिख रहा है, आर कॉस थीटा, यहां आर कॉस थीटा रखेंगे, आर ते आर कट जाएगा, सिर्फ कॉस थीटा। Y की जगह पे यहां ऊपर आर साइन थीटा रखेंगे, आर कट जाएगा, केवल साइन थीटा। आइए अभी इसकी जरूरत है, निकालिए यहां del theta upon del x, tan के अकॉर्डिंग करेंगे one plus y square upon x square minus y upon x square. Clear? LCM लीजिए तो ऊपर गया x square, x square plus y square minus y upon x square, इससे ये कट गया, minus y upon x square plus y square. Y की वैल्यू रख दीजिए r sine theta upon r square, इससे ये कट गया, इसका मतलब del theta upon del x की value minus sine theta upon r. इसी प्रकार इसका हम y के रेस्पेक्ट करते हैं, del theta upon del y करें इसका तो one upon one plus y square upon x square, y upon x का करोगे तो one upon x, tan inverse x का डिफरेंशियल जानते तो हो, one upon one plus x square, लेकिन यहाँ x की जगह पे क्या y अपॉन एक्स, तो देख लो ये लिख रहा है, फिर y अपॉन एक्स का भी होगा x के रेस्पेक्ट, ये आ गया। ऐसे ही इसका y का वन, ये एलसीएम लोगे तो एक्स स्क्वायर तो ये कट के सिर्फ क्या बचेगा, x upon x square plus y square. Del theta upon del y, x बराबर क्या रखोगे, r cos theta, upon r square, एक आर ते आर कट गया, del theta upon del y equal to cos theta upon r, ये वाई है। आइए इसका काम खत्म, अब इसका काम करते हैं। थोड़ा बड़ा सवाल है लेकिन हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए P बराबर हम क्या मानते हैं, we have P equal to होता है del z upon del x। अब इसको मैं आर व थीटा की मदद से चेन रूल में चेंज करूंगा। कैसे? इसे मैं लिख सकता हूं del z upon del r into del r upon del x plus del z upon del theta del theta upon del x. देखिए इससे ये कट जाएगा तो यही बचता है। इसको हम टोटल डिफरेंशियल कोफिशिएंट भी कहते हैं और बीएससी पार्ट वन में पार्शियल डिफरेंशिएशन वाले टॉपिक में ये मैंने बड़े प्यार से प्रूफ करके दिखाए। चलिए अब मुझे क्यू निकालना होगा, तो del z upon del y, इसे del z upon del r, del r upon del y plus del z upon del theta, del theta upon del y. सारी वैल्यू आपके पास है, कहीं से नहीं लानी, यहीं से उठा के यहां रखना है। देखिए del z upon del r, del r over del x cos theta, पहले इसकी वैल्यू रख दो, del theta upon del x की वैल्यू कहां है, ये रही, ये del theta upon del x की वैल्यू, तो माइनस के sine theta upon r into ये बचा del z upon del theta, ये मैंने फर्स्ट मान लिया। इसमें रखो पहले इसकी value, del z upon del r तो रहेगा ही, इसकी वैल्यू ये रही साइन थीटा, देख लो, पहले इसकी वैल्यू रख दो, ये रही कॉस थीटा अपॉन आर और del z upon del theta. चलिए x square plus y square तो मिल गया मुझे आर स्क्वायर, अब मुझे करना है p square plus q square, कर ले तो इन दोनों से मैं लिख रहा हूं p square plus q square. अब आप मेरी तरफ देखो, इसको बहुत बड़ा हो जाएगा, इसका वर्ग प्लस इसका वर्ग, तो cos square theta sine square theta one, क्या बचा यहां del z upon del r का होल स्क्वायर। अब इस पे देखिए, इसका वर्ग करेंगे sine square theta upon r square, del z upon del theta का होल वर्ग, फिर इसको करेंगे cos square theta upon r square, del z upon del theta का वर्ग। तो आप सोचिए sine square theta cos square theta one, अरे प्लस वर्ग करने पर पॉजिटिव हो जाएगा, तो क्या क्या बचा, plus one upon r square बचा और del z upon del theta का होल स्क्वायर बचा। आप ईमानदारी से वर्क करेंगे ना, ऐसे भी कर लो, a square plus b square minus two a b, यहां a square plus b r plus के टू ए बी, तो minus two a b plus के टू ए बी, तो वो आगे क्या हो जाता, जीरो। कैसे किया मैंने, a square plus b square plus two a b आप करेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो। इसका नेगेटिव होगा, लिखे देता हूं लोग, इसका नेगेटिव होगा और इसका क्या होगा पॉजिटिव, तो ये कट जाएंगे, जीरो आएगा। तो सिर्फ ये बचा P square plus Q square equal to del Z upon del R का whole square plus one upon R square del Z upon del theta का होल स्क्वायर। ये भी आर ही है, कभी कभी मैं ऐसी लिख देता हूं, कभी ऐसी लिख देता हूं, ठीक है। चलिए ये सारी वैल्यू यहां रखते हैं, इसकी वैल्यू ये, इसकी वैल्यू ये यहां रख दीजिए। तो पहले इसकी वैल्यू रख लेते हैं, x square plus y square की वैल्यू ऐसे लिख दूं इसे, x square plus y square into P square plus Q square equal to one. इसकी वैल्यू आर स्क्वायर, इसकी value del Z upon del R का whole square plus one upon R square del Z upon del theta का होल स्क्वायर। इसकी इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा R del Z upon del R, ऐसे लिख दिया। चलो इसकी इसमें करोगे कट जाएगा, यहां वन रह गया, प्लस इससे ये कट गया del Z upon del theta का whole square equal to one. अब ये क्वेश्चन आ गया। अब ये भी यहां गड़बड़ कर रहा है, आर की गुणा और फंक्शन फिर भी नहीं बन रही, Standard Form 1. तब मैं क्या करूं वो भी देखिए, यही माने लेता हूं, इसी के नीचे लेट u इक्वल टू मैंने कह दिया लॉग आर, तो निकालिए del u upon del R कितना हुआ वन अपॉन आर. क्लियर. अब मैं इसको ले रहा हूं, del z upon del R को कैसे लिखूं, del z upon del u into del u upon del R लिख सकते हैं। यू से you cut जाएगा, यही बचा। अब देखो इसकी वैल्यू कितनी है वन अपॉन आर, तो ये हैगा del z upon del u into one upon R किसके बराबर है del z upon del R. इस आर को अगर मैं इधर ले आऊं तो ये यहां से इधर से देखो तो ये बन जाएगा R del z upon del R, तो सिर्फ क्या रह गया यहां del z upon del u. अब यहां रख दीजिए तो देयरफॉर इसकी जगह पे लिखूंगा del z upon del u का whole square, del z upon del theta का whole square equal to one. अब ये फॉर्म बन गई स्टैंडर्ड। कैसे, दिस इज मैंने कह दिया capital P square, this is capital Q square equal to one. तो इसका सॉल्यूशन क्या होना चाहिए, जैसे मैंने वहां रफ बता रहा हूं क्या लिखा था, a x plus b y plus c, ये रफ है, तो इसकी तरह its solution Z equal A, X की जगह पे यहां क्या है u प्लस बी, वाई की जगह पे क्या है थीटा प्लस के सी। तब यहां क्या बनेगा, इसे लूं तो ए स्क्वायर ये हो जाता है बी स्क्वायर, यहां से बी की value one minus A square, इसमें रखिए तो z equal A u, b की जगह पर one minus A square theta plus C. अभी तो आपको थीटा की वैल्यू रखनी है, u की रखनी है और थीटा की, तब होगा कंप्लीट इंटीग्रल। तो मैं यही लिख देता हूं complete integral z equal A, u की जगह पर log r plus under root one minus A square, u की जगह पर रख दिया, थीटा की वैल्यू ये रही tan inverse y upon x plus c. यही आपका कंप्लीट आंसर है। देखिए एक वीडियो बनाने में मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है और मैं पूरी कोशिश करता हूं कि आपकी समझ में एक एक पॉइंट आए, तो इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करें, ठीक है। देखिए मेरे सब्सक्राइबर कितने कम हैं और जबकि मैं कोशिश करता हूं आपको कि एक एक पॉइंट समझ में आए। तो जैसे आप मुझसे जुड़ते हैं तो प्लीज अपने फ्रेंडों को भी मुझसे जोड़िए, मैं उनकी पूरी हेल्प करूंगा और आपकी भी पूरी हेल्प करूंगा, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। ये क्वेश्चन दे रखा है और ये भी मुझे फर्स्ट फॉर्म ही बनानी है और किसी फॉर्म से नहीं होगा, तब मुझे क्या क्या चूज करना होगा वो देखते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन तभी होते हैं, ये बड़े बड़े क्वेश्चन, कि तब आप दो चार बार करें, एक बार करने से नहीं होता है। और लगभग ये सब भी यूट्यूबर इनको नहीं डालते क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़े टफ होते हैं, लेकिन मैं आपके फ्यूचर की वजह से, क्योंकि टफ क्वेश्चन ही देना मेरा काम है, इसीलिए कि आप अच्छे नंबर लेके आएं। और हाँ, जितनी ज्यादा मेहनत करेंगे उतनी अच्छे नंबर आते हैं, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन में क्या चूज करते हैं। सबसे पहले मुझे इनका काम खत्म करना है, तो मान लेता हूं let capital X square equal to x plus y और capital Y square equal to x minus y. चलिए डिफरेंशियल करते हैं, पहले इसे लेते हैं। X square equal to x plus y, या को डिफरेंशियल टू एक्स, एक्स को del x upon del x कितना हो गया यहां वन, वाई का जीरो, इसका मतलब del x upon del x निकला वन अपॉन टू एक्स। अब वाई के अकॉर्डिंग करो इसका ही, तो two x del x upon del y, इसका जीरो इसका वन, इसका मतलब del x upon del y निकालेंगे तो वन अपॉन टू एक्स आ गया। क्लियर। अब इसको ले लेते हैं, y square equal to x minus y, तो टू वाई, वाई का del y upon del x करेंगे तो वन माइनस जीरो, इसका मतलब del y upon del x आ गया वन अपॉन टू वाई। अब y के रेस्पेक्ट करता हूं तो two y del y upon del y equal to यहां जीरो माइनस वन, इसका मतलब del y upon small del y आएगा minus one upon two y.
क्लियर? अब हमें क्या करना है, चलिए हमें अब इन दोनों को जोड़ना है, वो बाद में जोड़ लेंगे x और y। यहां से पहले मुझे p और q की वैल्यू निकालनी है। किसकी निकालनी है? P और q की। चलिए हम p बराबर जानते हैं del z upon del x। इसे मैं कैसे लिख सकता हूं, इधर देखो, del z upon del x into del x upon small del x plus del z upon del y into del y upon small del y। आप चेन रूल तो जानते ही होंगे, इससे ये कटेगा यही बचेगा, इससे ये कटेगा यही बचेगा, x आएगा यहां, ये गड़बड़ कर दिया। Del z upon del y del y upon del x, हर बार यही आना चाहिए। अब मैं q निकालता हूं, del z upon del y, तो इसे del z upon del x del x upon del y plus del z upon del y into del y upon small del y। देखो ये कटेंगे तो यही बचता है, इसी को हम चेन रूल कहते हैं। चलिए तो हम वैल्यू रखते हैं। आइए del z upon del x की तो बाद में, पहले del x upon del x की वैल्यू बताइए। Del x upon del x की वन अपॉन टू एक्स, ये जो की त्यों रखना है, del z upon del x. अब इसकी वैल्यू बताइए del y upon del x की, ये रहा plus one upon two y into del z upon del y, ये वैल्यू आपकी p की हो गई। अब इसकी देखो, पहले इसकी रखो यहां से del x upon del y, ये रही one upon two x into del z upon del x. अब यहां की रखो del y upon del y की माइनस आएगा one upon two y into del z upon del y. फिर देख लो ये यहां y रह गया, ये गड़बड़ हो गई, ये ऐसे y, ये कट के यही आएंगे तो ये यहां लिख दिया, ये q की वैल्यू हो गई। क्लियर? ये थोड़े से अलग चेंज रूल से हैं लेकिन इंपॉर्टेंट है। ये कैपिटल X, जैसे यहां समझ लीजिए, capital X is the function of small x and y. अगर स्मॉल x के रेस्पेक्ट करेंगे तो या को जीरो, स्मॉल y के रेस्पेक्ट करेंगे तो x का जीरो, ये तो सब आते ही होंगे। अब मुझे निकालना है p प्लस क्यू पहले। चलिए तो p प्लस क्यू देखिए, इन दोनों को जोड़ दो, हाफ हाफ वन, तो one upon x del z upon del x बचा। अब p माइनस क्यू निकालना है, p माइनस क्यू, तो इसमें से इसे माइनस करेंगे कट जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, हाफ हाफ वन, तो one upon y del z upon del y। हमारे पास p प्लस क्यू की वैल्यू है, p माइनस क्यू की वैल्यू है, कैपिटल X कैपिटल Y की वैल्यू है, स्मॉल x प्लस वाई और x माइनस वाई की वैल्यू है। इसमें रख दीजिए कैसे, सबसे पहले x प्लस वाई की वैल्यू रखो एक्स स्क्वायर, अब p plus Q का होल वर्ग ये रहा, इसका होल वर्ग करो तो one upon x square del z upon del x का होल स्क्वायर। क्लियर। अब x minus Y की वैल्यू रखो, ये रही प्लस वाई स्क्वायर। अब p minus Q का होल वर्ग ये रहा, इसका वर्ग करोगे one upon y square del z upon del y का होल स्क्वायर किसके बराबर है, वन के। क्लियर। आइए x से x cut गया और y से y cut गया, क्या बचा, del z upon del x का whole square plus del z upon del y का होल स्क्वायर इक्वल टू वन। ये स्टैंडर्ड फॉर्म बन गई। जैसे इसे मैं कह सकता हूं capital P square capital Q square equal to one. तो इसका सॉल्यूशन अब क्या होगा, इट्स सॉल्यूशन. तो z equal to a, जैसे पहले क्वेश्चन में यहाँ u और u की जगह पे यहाँ क्या है, कैपिटल X प्लस b, यहां थीटा था और यहां थीटा की जगह पर कैपिटल Y प्लस C। ये लिखने के बाद ये किसमें बन जाएगा बोलिए, a square plus b square equal to one. ये a हो जाता है, ये b, बताया था कैसे del z over del x बराबर a आएगा और p बराबर a, ये कैपिटल। अब यहां से मेरे बच्चों b की वैल्यू निकालते हैं वन माइनस ए स्क्वायर। समझ में आ रहा है ना क्लियर। इसके बाद तुरंत ये लिख देते हैं, यहीं से आप हल करके दिखाऊं। ले z equal to a capital X b capital Y plus C, निकालिए del z upon capital del x, तो a ये बनेगा capital P, del z upon del y निकालोगे तो b आएगा, ये capital Q equal to B। तभी तो मैंने यहां a square plus b square. अब ये वैल्यू यहां रखते हैं तो ये ए एक्स बी की जगह पर one minus a square y plus c. Question तो स्मॉल एक्स वाई में था, तो इसकी और इसकी वैल्यू भी रखेंगे, ये रही। तो ए एक्स की जगह पे अंडर रूट के अंदर x square plus y square, one minus a square, इसकी जगह पर x minus y under root, ये अंडर रूट में आएगा, x प्लस वाई, ये x minus y plus c. यही आपका कंप्लीट इंटीग्रल है। तो ये क्वेश्चन भी बढ़िया रहा। आज मैंने आपको दो क्वेश्चन थोड़े इजी दिए थे और दो क्वेश्चन टफ, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट हैं, लगभग हर साल आते हैं। तो प्लीज आप इन दोनों क्वेश्चनों को जरूर करना, हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है।